कि ही अजिए दोस्तों मेरा नाम सुरेश है आज के वीडियो में आपको बताऊंगा कि गाड़ी में गेर लोक लगाने के क्या फाइते हैं और क्या नुपसान है और क्या यह इसको लगाने से गाड़ी में कोई long term में दिख्कत आती है मैं आपको यह बताऊंगा सोछे पहले आपको बता दू मेरे पास 2017 मोडल टाटा टी गोर है और मैंने इसमें अभी ही रिसेंट्ली डियर लगवाया है अब देख सकते हैं यह मैंने रोहिणी सेक्टर आठ के पीछे मार्केट है नहारपुर मार्केट बहुत ही पौपुलर मार्केट है वहाँ से लगवाया है बहुत ही अचसी फिटिंग है इसकी आपको मैं इसको खोल के दिखाता हूँ इसको खोलने के लिए आपको चाबी की जूर्ट पढ़ती है बड़ इसको लगाने के लिए आपको कोई चाबी की जूर्ट ने पढ़ेगी अच्छे से गाड़ी में फिट होता है और गाड़ी की गेर में इससे कोई दिक्कत ने आने वाली है आपको गाड़ी में रिवर्स गेर लगाना है और इसको फिट कर देना है इसको लगाने के लिए आपको कोई चाबी की तुर्ट में पड़ने वाली है गाड़ी के लिए अगर आप मेरी माने तो सबसे सेफ लोग गियर लोग है अगर गियर लोग आपने लगवा लिया तो आप निस्चिंत होके अपने गाड़ी को कहीं भी खड़ा कर सकते हैं अब मैं आपको यह बताता हूं कि इसको लगाने से गाड़ी में कोई नुकसान है क्या तो आप देख सकते हैं इसको लगाने के लिए गाड़ी में कोई कटिंग वगेरा नहीं हुई है आपको तो पुड़ा साफ नहीं दिखेगा लगाने के लिए आपको किसी भी शोप पे आपको मिल जाएगा RD या बहुत सारी कंपनी इसको बनाती है मुझे ये 1450 रुपे का पड़ा था लोकल मार्केट से मैंने लगवाया था आप ओन्लाइन भी ले सकते हैं आपको 1200 रुपे तक ये आपको मिल जाएगा बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इसको ओफलाइन ही जाके कहीं से लगाएं क्योंकि ओन्लाइन लगाओगे तो भी आपको मैकनी के पास जाना पड़ेगा अगर किसी दुकान वाले के पास जाएगे तो वो आपको कंपनी से ही बंदा बुलाएगा और वही आपकी गाड़े में फिटिंग करके जाएगा और उनकी वारंटी भी रहेगी और आप जाके सिकायत भी कर सकते हैं कि कोई गाड़े में अगर दिक्कत आती है आपके या इसकी fitting में लोक में कोई दिखता थी तो आपको जल्दी resolution हो जाएगा ठीक है दोस्तों Thank you